तो हलो एवरीबन वेल्कम इन तुड़ेज वीडियो तो आज का दूसरा टॉपिक हमारा रहेगा हेरिंग ब्रुवल्स रिफ्लेक्स विच इस वेरी शॉट एक ही पेज का है हम कंप्लेट कर देगे छोटा सा कंसेप्ट है और शॉट नॉट में पूछा जा सकता है ठीक है तो फिर्स्ट अफॉल हेरिंग ब्रुवल्स रिफ्लेक्स इट इस टाइप अफ प्रोटेक्टिव मेकानिजम ऑफ दे बॉडी जो है ना लंग्स को ओवर इंफलेट या फिर ओवर डिफलेट होने से बचाता है तो बेजिकली इस वन अफ तो फिर्स नेगेटिव फ को अफिरनैंब व्रिक्टेश को बनाया है और अग्स्यूलस होगा कि अग्सेस लंग इंफलेट हो रहा है या फिर एक्सेस लंग डिफलेट हो रहा है इसकी वज़ेसे क्या होगा अगर excessive inflation हो रहा है तो जो receptors यहाँ पर पाए जाएगे in the herring brewer's reflex तो वो receptors brain को signal पहुँचेगे कि over inflation नहीं करना है तो response में हमको क्या मिलेगा prevent lung over inflation whereas अगर deflation मतलब जाला deflate हो रहा है over deflation of our lungs हो रहा है तो response में तो क्या हैगा prevent the lung collapse अब देखो यह छोटा साथ concept था but यहाँ पर इसका significance कहाँ पर आता है कि यह basically है ना this reflex हम एडल्स में नहीं पाई जाती but yes, infants में ज़रूर पाई जाती है it is a type of a protective mechanism but it is more useful in the infants rather than in the adult और infants में भी यह कब probably activate यह reflex कब होगी जब है ना टाइडल वोल्यूम है ना 1.5 लिटर पर ब्रेथ हो जाएगा मतलब नॉर्मल टाइडल वोल्यूम होता है 500 ml but जब अब सोचो कि जब टाइडल वोल्यूम 1.5 लिटर से बढ़ जाएगा ना पर ब्रेथ तब अपनी यह reflex होगी which prevent the over inflation या फिर over deflation अकते लंगे so this is a small concept of the herring brewer reflex ठीक है so notes in the telegram channel will be provided so बस और कुछ नहीं छोटा सा video था next video आएगा अपना J receptor या फिर J reflex के उपर that will be also the small concept और और a short note which is asked frequently okay छोटा सा concept रहेगा मिलते है अगले वीडियो में बाबाई आएगा आएगा आएगा